नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। Poonam Pandey से आप अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं, वो जो न सूट कर दे वही कम है। अभी हाल के दिनों में गोवा के कानाकोना में उन्होंने एक न्यूड वीडियो शूट कराया जिसको लेकर के काफ़ी हंगामा मचा। FIR हुई, गिरफ्तारी हुई, जमानत हुई, पुलिस के खिलाफ भी कार्रवाई हुई, जो संबंधित इंस्पेक्टर है उनका सस्पेंशन हुआ। अभी वो मामला चल रहा है। वो अपने पति के साथ वहाँ पहुँची, वहाँ पे पुलिस या कार्रवाई की गई, फिर जमानत हो गई। अभी ये सब कुछ चल ही रहा था और इस पर बहस भी चल रही थी कि इतनी न्यूडिटी कहाँ तक जायज़ है और क्यों ऐसा Poonam Pandey करती है। इसी बीच बॉलीवुड एक्टर मॉडल milind Soman के गोवा में न्यूड फोटोशूट का मामला सामने आया है। इस मामले में भी उनके खिलाफ FIR दर्ज की गई है। ये तस्वीर उनकी पत्नी ने क्लिक की थी और इसके कैप्शन में मिलिंद ने लिखा 55 एंड रनिंग। The Indian express की रिपोर्ट के मुताबिक South Goa के एसपी पंकज सिंह ने बताया कि Colva police station में आईपीसी की धारा दो सौ चौरानवे और IT act की धारा 67 के तहत milind Soman के खिलाफ केस रजिस्टर्ड कर लिया गया है। दो सौ चौरानवे अश्लील अभिनय और गानों के लिए है और IT act की धारा सड़सठ अश्लील सामग्री को इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में पब्लिश और शेयर करने के खिलाफ है। इसे मिलिंद ने अपने इंस्टाग्राम और ट्विटर दोनों पे जो है ट्विटर हैंडल से ट्वीट किया था, तो लिहाजा 67 लगा है। इससे पहले जो मॉडल Poonam Pandey का वाकया बताया वो सबके नॉलेज में ऑलरेडी है ही। लेकिन सबसे बड़ा ये सवाल है कि आखिरकार आ, ये न्यूडिटी क्यों? ऐसा नहीं है कि milind Soman नहीं जान रहे हैं कि जो कुछ भी वो कर रहे हैं वो कहाँ कहाँ गलत है और कैसे अपराध बनता है। ठीक है कि फिटनेस को लेकर के उन्होंने दौड़ लगाते हुए और अपने birthday पे ये किया और अपने को हैप्पी birthday टू मी करके इसको ट्वीट किया, लेकिन दूर का शॉट्स भी है। बट सवाल तो ये उठेगा कि जब आप एक एक्टर हैं, मॉडल हैं, दूसरों के लिए मैसेज देते हैं और बहुत सारे यंगस्टर्स आपको रोल मॉडल मानते हैं, तो उनको क्या संदेश दे रहे हैं? Poonam Pandey से संभवतः उस गंभीरता की उम्मीद नहीं की जा सकती जो कि milind Soman से, लेकिन न तो milind Soman ने इस बात का ध्यान रखा और न ही Poonam Pandey ने, और अब दोनों को कानूनी कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। चलिए देखते हैं अभी और किसकी किसकी तस्वीरें ऐसी आती है। सब कुछ जानते समझते हुए और ये भी जानते हुए कि अपराध है, फिर भी किए जा रहे हैं, किए जा रहे हैं। तो रहिए ना बेखबर, देखते रहिए इन खबर। Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना।